जय हिंद, स्वागत है आपका ORIGIN IAS में, जहां हम चर्चा करते हैं THE HINDU में क्या जरूरी खबरें हैं UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से। कल अगर आपने थोड़ा बहुत यूट्यूब देखा होगा और यूट्यूब पे खबरें देखी होंगी तो आपको पता होगा कि स्थिति कैसी चल रही है। फार्मर और गवर्नमेंट के बीच में 12 लेयर्स की एक दीवार बना दी गई है। इस तरीके का आपको नज़ारा देखने मिलेगा जहां पर कटीले तार हैं, बड़ी-बड़ी इस तरीके के कंक्रीट ब्लॉक्स रख दिए गए हैं और उनके बीच में कंक्रीट भर दी गई। तो इस तरीके का नज़ारा चल रहा है और सही मायने में इस चीज़ के बारे में बात भी हुई थी कि आखिर गवर्नमेंट और फार्मर्स के बीच का जो स्टेलमेट है, ये जो परेशानी है, इसको सॉल्व कैसे किया जाएगा। इसके बारे में भी हमें कहीं ना कहीं एनालिसिस करने की ज़रूरत है कि आखिर इसका सॉल्यूशन क्या निकल सकता है। अगर गवर्नमेंट अपने हथियार डाल देती है और बिल वापस ले लेती है तो सही मायने में किसी भी पार्टी के लिए या फिर किसी भी ग्रुप के लिए, किसी भी सेक्शन ऑफ सोसाइटी के लिए ये बड़ा आसान हो जाएगा अपनी मांगे मनवाना। उनको सीधा पता चल जाएगा एक रास्ता, और वो रास्ता होगा कि सीधा जाकर दिल्ली के जो बॉर्डर है वहां पर जाके बैठ जाइए, आपकी मांगे मान ली जाएंगी। दूसरी तरफ जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को भी कहीं ना कहीं जो रिफॉर्म्स हैं उनमें और गहराई से समझ, एक्सप्लिसिट कुछ चीज़ों को हाईलाइट करने की ज़रूरत है, चाहे वो एमएसपी की बात करें या फिर दूसरी चीज़ों के बारे में भी। कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत बिल में जो एक्ट बन चुका है उसमें तब्दीलियों की गुंजाइश है। देखते हैं क्या होता है, लेकिन फिलहाल तो ये जो इशू है ये जल्दी सॉल्व होते नहीं नजर आ रहा है। बात करें आज की, तो आज हम दो महत्वपूर्ण चीज़ों पर बात करेंगे। आप जनरली देखेंगे तो ये आर्टिकल्स हैं बजट के, बजट को एनालाइज, एनालाइज करके ये बताया गया है कि किस तरीके से ज़्यादा स्पेंड करने की बात करी जा रही है। जो हमारा फिस्कल डेफिसिट है एक तरफ 9.5 रहने वाला है। उम्मीद करता हूं कल फिस्कल डेफिसिट या फिस्कल डेफिसिट आपने पढ़ लिया होगा ये क्या होता है। 9.5 रहने वाला है आपका 2021 के लिए फाइनेंशियल ईयर, और बाद में 2022 में 6.8 हो जाने वाला है। एफआरबीएम के बारे में बात की है, ये एफआरबीएम भी आपको पढ़ के रखना है। ये एफआरबीएम जो है वो महत्वपूर्ण हो जाता है, financial responsibility and budget management act. ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान से पढ़ के रखनी है। एफआरबीएम ध्यान से पढ़ लें, ये एफआरबीएम क्या है, 2003 में आया था, इसमें क्या चीज़ें बताई गई थी। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बार जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा है कि हम एफआरबीएम एक्ट में भी चेंजेस लाएंगे। और भी बहुत सारे कंसर्न्स हैं जो यहाँ डील करे गए हैं। सही मायने में देखा जाए तो आपने अगर इस बजट को ध्यान से पढ़ा होगा तो इसमें इंपॉर्टेंट बात है पैसा कहाँ से आने वाला है, और उन पैसा लाने वाली सिचुएशंस में तीन रास्ते बताए गए हैं। एक बताया गया है प्राइवेटाइजेशन का, दूसरा बताया गया है स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट का, और तीसरा बताया गया है पब्लिक मनी।
सीधे सीधे तौर पे अगर आप देखेंगे तो ये जो प्राइवेटाइजेशन है, ये ऐसा नहीं है भारत के लिए कोई नई चीज़ लेकर आ रहे हैं। आपको मालूम है प्राइवेटाइजेशन क्या होती है। जब कोई भी एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को प्राइवेट रन कर रहा है तो वो प्राइवेटाइजेशन है एक तरीके से, जहां पर डिस्क्रिशन जो भी डिसीजंस है वो सब प्राइवेट पर्सन ले रहे हैं। ऐसा बहुत सी जगह पर हुआ है, जैसे आपकी जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं या फिर ईस्टर्न यूरोप की जो कंट्रीज हैं, वहां पर प्राइवेटाइजेशन देखने मिला। प्राइवेटाइजेशन बैंक्स में भी आया, लेकिन इन सारी चीज़ों की वजह से कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट है वो कमज़ोर हो जाती है, और जब गवर्नमेंट कमज़ोर हो जाती है उस स्थिति में ये सारी चीज़ें जो देश की चलती हैं वो इन बड़े-बड़े जो प्राइवेट कॉर्पोरेट हाउसेस होते हैं इनके हिसाब से चलती है, इनके अनुसार चलती है। प्राइवेटाइजेशन की अगर मैं बात करूं तो प्राइवेटाइजेशन में कहीं ना कहीं आपको फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का कॉन्सेप्ट भी देखने मिलता है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आती है और उसी वजह से ये देखेंगे बड़ी-बड़ी जो मल्टीनेशनल फर्म्स हैं वो अपने पंजे फैलाती हैं भारत में या फिर किसी भी कंट्री में फॉर that matter. Situation ये है, एक तरफ हमारे प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं, दूसरी तरफ प्राइवेटाइजेशन और स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट की तरफ बहुत ज़्यादा कदम बढ़ाए जा रहे हैं। इससे ये समझ में नहीं आ पा रहा है कि आखिर हम आत्मनिर्भर किस दिशा में हो रहे हैं और किस स्थिति से हो रहे हैं। एक तरफ आप बाहर का पैसा लगवा के कंपनियों में उनको प्राइवेटाइज कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि हमें आत्मनिर्भर होना है, सेल्फ रिलायंट होना है। तो ये जो विडंबना है ये काफ़ी टेढ़ी हो गई। साथ में बात करें प्राइवेटाइजेशन की, तो गवर्नमेंट का जो प्राइवेटाइजेशन का अप्रोच रहा है, आपको खुद समझ में आ रहा होगा कि इतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा। जो गवर्नमेंट टारगेट बनाती है कि हमें सपोज एक्स परसेंटेज प्राइवेटाइजेशन से मिलना चाहिए या फिर कोई भी एक पर्टिकुलर वेंचर को डिसइन्वेस्ट करके मिलना चाहिए, वो नहीं मिल रहा है। एग्जाम्पल के लिए जो एयर इंडिया 2018 से बेचने का प्रयास किया जा रहा है वो अभी तक डिसइन्वेस्ट नहीं हो पाया है। तो इस तरीके की बहुत सी बातें करते हैं और राइटर हमें सीधा-सीधा ये बताना चाहते हैं कि जो स्थिति है या फिर जो बजट है उसमें किस प्रकार के लूप होल्स हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो मुख्य न्यूज़ जो है वो Myanmar से है। Myanmar की चर्चा मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि यह आपका इंटरनेशनल रिलेशन में इंडिया एंड इट्स नेबरहुड के टॉपिक में यह कवर होगा। Myanmar, पाकिस्तान, भारत, ये ऐसी चीज़ें हैं, ऐसी कंट्रीज हैं जो कि एक समय पे ही लगभग आज़ाद हुई थी। अब एक समय पे आज़ाद होने के बाद एक तरफ आप देखिए हमारे ईस्ट में आपको Myanmar दिखेगा और वेस्ट में पाकिस्तान दिखेगा। दोनों जगह ही पर डेमोक्रेसी को एस्टैब्लिश करने के लिए बहुत जद्दोजहद हुई, उसके बावजूद भी प्रॉपर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट फंक्शन नहीं करती। Myanmar में ही बात करें तो 1988 में और उसके बाद 2008 में भी ऐसे बहुत सारी बार तख्ता पलट हुआ है, जहां पर जो फौज है, आर्मी जो है, आर्मी ने अपनी जो गवर्नमेंट है उसको काबिज कर दिया, अपनी जो सत्ता है उसको काबिज कर दिया। पूरी जगह जो है आर्मी अपना रूल लगा देती है। जिस तरीके की चीज़ हम और जगहों पर भी देखते हैं उस तरीके की सिचुएशन आपने जिम्बाब्वे में देखा होगा और भी छोटी-मोटी जो अफ्रीकन कंट्रीज है उस तरीके का सिनेरियो Myanmar में बन गया था।
रोहिंग्या की वजह से भी Myanmar जो है वो CURRENT AFFAIRS में हमारे रहा था। हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए Myanmar के बारे में, क्योंकि हमारा नेबरिंग कंट्री है। और अगर सवाल इस तरीके से आता है जो डेमोक्रेसी इंडिया में है और बाकी जो आसपास के पड़ोस के देश हैं उनमें डेमोक्रेसी नहीं है, उससे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, है ना, क्यों, किस तरीके से इंडिया और आसपास के रिलेशंस की जो इक्वेशंस होंगी वो बनेंगी। क्योंकि इंडिया के जस्ट बाजू में ही अगर Myanmar में आर्मी का इस तरीके का गवर्नमेंट होगा तो इन्फिल्ट्रेशन बढ़ सकती है। जो थोड़े दिन पहले एनएससीआईएन जो नागालैंड के जो कि इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं उनका एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसको भी हवा मिल सकती है, उनको भी ताकत मिल सकती है। एनएससीआईएन आइसैक मोइवा और एनएससीआईएन खापलान, इन दोनों को भी ताकत मिल सकती है क्योंकि वहां से भी फंडिंग आएगी। आर्मी कू होने के बाद सिचुएशंस ये हैं, सिस्टम जो है वो डेमोक्रेटिक नहीं है। ये सारी चीज़ें होने के साथ में आप एक और चीज़ देखिए, जो Myanmar की आर्मी है उसके रिलेशंस बहुत अच्छे हैं चाइना के साथ, जो कि हमारे लिए एक अनदर सिचुएशन फॉर थिंकिंग या फिर अलग एक चिंता का विषय बन रहा है। ये सारी चीज़ों के हिसाब से आप इस आर्टिकल को पढ़ लें। थोड़ा बहुत आप आंग सान सू की के बारे में भी जान लें। इनकी एक पार्टी है नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, थोड़ी बहुत जानकारी इनके लिए सफिशिएंट है। आर्मी ने अपना एक 2008 में कॉन्स्टिट्यूशन भी बनाया था जिसमें अलग से इन्होंने रिजर्वेशन दिया है आर्मी ऑफिसर्स के लिए। मतलब कायदे से आधा सा तो सत्ता जो थी वो आर्मी के पास ही थी, लेकिन अभी जो कू किया है उसके बाद से पूरी सत्ता जो है या फिर जो पूरा कंट्रोल है Myanmar का वो पहुंच गया है आर्मी के हाथ में। तो यहाँ पर यह चर्चा थी। एक और महत्वपूर्ण चर्चा जो है वो एक दुखद घटना के बाद नजरों में आई है। 2020 की बात है, नवंबर में एक आईईडी इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस फटने की वजह से एक कोबरा कमांडर जो के जो सीनियर हैं उनकी डेथ हो जाती है, जो असिस्टेंट कमांडर थे उनकी डेथ हो जाती है। इससे बात आती है लेफ्ट विंग EXTREMISM की। ये क्या होता है? ये जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं हमारे भारत में, जो भी आप देखिए, चाहे छत्तीसगढ़ की बात करें, पार्ट्स ऑफ आंध्र प्रदेश की बात करें, मध्य प्रदेश में भी कुछ एरियाज की बात करें, ये ऐसे एरियाज हैं जहां पर आप देखेंगे लेफ्ट विंग EXTREMISM या फिर नक्सलिज्म कहते हैं जिसको सामान्य भाषा में, वो बहुत फैला हुआ है। बात यहाँ पर यह करना चाह रहे हैं राइटर कि हम कैसे इस चीज़ को कम करें ताकि इतने ज़्यादा जो हमारे जवान शहीद होते हैं उनमें कमी आ सके या फिर वो चीज़ जो प्रॉब्लम है उसको हम सॉल्व कर सकें। सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि ये जंगली इलाका है, जंगली इलाके में दिक्कत ये आ जाती है कि रहन सहन की व्यवस्थाएं नहीं हो पाती, साथ में मौसम की मार भी पड़ती है क्योंकि बारिश है या फिर जो रहने की जगह है वो कच्ची है। कच्चे घरों में अगर हमारी फौज को रहना पड़ता है या फिर जो आर्म फोर्सेज हैं अलग अलग प्रकार की उनको रहना पड़ता है, तो लिविंग कंडीशंस की वजह से भी उनके जो हेल्थ है उसके ऊपर बहुत गहरा असर पड़ता है। साथ में अगर उनकी जो आप कहेंगे गैरिसन है या फिर जहाँ रहने की जगह है वो कच्ची बनी है तो अटैक भी हो सकते हैं उसके ऊपर। आप खुद जानते हैं किलाबंदी करी जाती थी पुराने समय में ताकि अटैक से बचा जा सके। वो चीज़ यहाँ पर नहीं हो पाएगी क्योंकि आप जहाँ पर रह रहे हैं वो काफ़ी कमज़ोर है और काफ़ी ज़्यादा कच्चा बना हुआ है। ज़रूरी है कि प्रॉपर फैसिलिटीज़ दें, प्रॉपर हमें इनपुट्स उनको देने की ज़रूरत है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की ज़रूरत है।
इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करी जाती है तभी जाके हम सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। लेफ्ट विंग EXTREMISM एक ऐसा कॉन्सेप्ट है या फिर एक ऐसी चीज़ है जो इंडिया की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए बहुत बड़ा क्वेश्चन बन जाती है। इसीलिए हमें इसके बारे में कंटिन्यूसली डिस्कस करते रहना चाहिए और ज़रूरी है कि आप मेंस में इस तरीके का सवाल एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो इसकी तैयारी रखें। तो यहाँ पर चर्चा थोड़ी सी बजट की चर्चा थी, बजट में क्या है कैसा है। उसके अलावा Myanmar आज इंपॉर्टेंट है, Myanmar के साथ में दूसरी जो चर्चा है वो इंपॉर्टेंट है आपकी लेफ्ट विंग EXTREMISM की। इस वाले आर्टिकल में a normal budget for abnormal times, इसमें बात करी जा रही है कि बहुत सारी चीज़ें जो है वो एड्रेस नहीं करी गई। मैंने आपको भी बताया था कि जैसे जो सुपर रिच है उनके ऊपर टैक्स नहीं लगाया गया, वो भी एक बड़ी प्रॉब्लम है। इसके अलावा भी आप देखें तो बहुत सारी चीज़ों को एड्रेस नहीं किया गया, चाहे आप अर्बन एम्प्लॉयमेंट की बात करें उनके बारे में भी बात नहीं करी गई। मनरेगा के बारे में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से मनरेगा में बहुत ज़्यादा पैसा एलोकेट हो रहा है और ये अच्छी बात नहीं है क्योंकि जो स्किल्ड लोग हैं वो भी मनरेगा में काम ढूंढ रहे हैं। इसके अलावा जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि है, इसमें भी जो 2000 रुपये के आसपास देने की बात करी गई थी 3-4 महीने में, तो 6000 पूरे साल के होते थे, उसमें भी पैसे बढ़ाने की बात नहीं है। और बहुत सी चीज़ें जो हैं, मतलब अब मैंने आपको जो कहा था पहले लगभग 31 जनवरी के आसपास के 500 के या फिर 500 से ज़्यादा हर अखबार में नाना प्रकार के आपको आर्टिकल्स देखने मिलेंगे बजट से संबंधित। और ये चीज़ अब शुरू हो गई है, बजट से संबंधित जो आर्टिकल्स हैं वो आना अब शुरू हो गए हैं। इसमें कहीं ना कहीं कोई तारीफ करेगा कोई बुराई करेगा, इस तरीके का अप्रोच होने वाला है, जो कि इस तरफ भी है। जैसे बजट को यहाँ पर बात करी गई तो यहाँ पर थोड़ा सा एक सॉफ्टर अप्रोच रखा गया है। तो ये सारी चीज़ें आप कंपेयर करके पढ़ सकते हैं अगर आप पढ़ना चाहें। Even though UPSC point of view से हमें थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए ट्रेंड्स का कि बजट ट्रेंड क्या है, इन्वेस्टमेंट्स बड़े हैं नहीं बड़े हैं। किसी पर्टिकुलर जगह में देखें, सपोज मनरेगा की बात करें तो उसमें सरकार जो है वो निरंतर पैसे बढ़ाती जा रही है क्या, उसके लिए जो एलोकेशन है वो ज़्यादा है क्या, रेलवे के लिए पहले होता था तो इस तरीके से सवाल आते थे। ये सब सवाल आ सकते हैं। आपको टाइम पास के लिए पढ़ने तो पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा। सिर्फ इकोनॉमिक टर्मिनोलॉजी देख लें, इंडिया एंड इट्स नेबरहुड के हिसाब से Myanmar का आर्टिकल इंपॉर्टेंट है और इंटरनल सिक्योरिटी के हिसाब से ये वाला जो आर्टिकल लेफ्ट विंग EXTREMISM का है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आज की चर्चा में इतना ही है। मिलते हैं आपसे कल 4 फरवरी को और देखते हैं हमारे HINDU पेपर में और क्या है। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। Thank you for watching ORIGIN IAS.